हुआ है हलो एवर्वान वल्कम तू दिजिटल मैं जिसका आप सबको बेसबरी से इंतजार था कि मैं 2021 में गुजराद बूर्ड का पेपर स्टाइल कैसा होगा किस तरह से ओप्षिंद दिए होंगे हर एक सेक्शंश के अंदर इसक्शन कें अदर आपको मैं दे दूंगा descriptions के अंदर तो आप description में जाके download कर सकते हैं और even जो मैंने translate गया वो सारा गुजराती में है उसकी links और जो मैंने even English में सारा का सारा translation किया हुआ है किस तरह से Maths और Science का syllabus रहेगा according to chapter wise वो सारा मैंने जो English में किया हुआ है वो उसकी भी paper style की मैं आपको जो है link मैं provide कर दूँँ description के अंदर so जिसका आप इतने time से preparation कर तो रहते हैं इंतिजार कर रहे थे कि exam कैसे होगी might be सबको पता है कि May 21st में को जो exam की date दी गई है तो might be उसी time पे तो होने वाली उसमें अभी कोई changes है नहीं so देखते हैं कि paper style कैसी है कि इस तरह से रहेगा तो specially math of science दोनों की paper style same है और यह paper style इस बार की paper style इतनी अच्छी हो गई है जो देखो जिनको लगता था कि pass होने के भी chances कम थे वो सारे pass हो जाएंगे कोशिश अगर अच्छे से पढ़ो तो में बात क्योंकि online के चक्कर में आप लोग ने सही तैयारी नहीं की हो तो अभी से लग जाओ अभी बहुत सारा time है you can go गुजरात बोर हो चुका है paper style थोड़ी easy जैसी लग रही है बट मेहनत फिर भी किसी भी हालत में जिनको बहुत अच्छा score करना उनको काफी अच्छी मेहनत करनी होगी तो चलते है paper style के लिए मैं specially अभी जो discuss तो भी आपकी मर्जी बट तीन अवर्स तो बोर्स तो देही रहे हैं आप लोग को थ्री अवर्स पूरे यूज करने हैं ठीक है सो चलते हैं आप आगे section A जो होगा 24 marks जैसे कि decide किया गया था बोर्ड की तरफ से कि 30 परसेंट जो होगा objective होगा 70 परसेंट जो होगा आपका subjective जो भी proper मलब question answers and all तो 80% 80 marks का 30% अगर हम लोग करते हैं that is equals to 24 marks के objective वो पूरा का पूरा include कर दिया है किसमे section A के अंदर 24 questions होंगे one one marks each हर एक question के कितने marks one marks each है देखो मैं आपको proper वे में बता रहा हूं कि इस one marks के अंदर total question number one to 24 one marks each और all questions are compulsory जिसके अंदर आपको MCQ मिल सकते हैं FIB मिल सकते true and false definition formulas one word questions full forms arrange in order matching short questions answers etc कुछ भी हो सकता है कि यह आपको दिया है कि कुछ भी हो सकता है इसमें से math science social तीनों के लिए same जैसा रहेगा almost डिक्टो टू डिक्टो सेम ही है 24 अब्जेक्टिस है वही हमें पता है कि objective आने वाले हम सारा ही पढ़ते हैं वहीं अब्जेक्टिम में मैंचिंग और true or false क्या फैदा marks तो वन है और एक question के बस तो उसके according हमें करना है फिर अगर हम लोग देखे section B जो two marks questions होते थे तो section B के अंदर last 10 questions है गोली मारो उसको इस बार 9 questions आपको attend करने होगे 9 टूजा 18 लेकिन सबसे खास बात इसके अंदर क्या हो रही है पहले आपको questions के अंदर options दिये जाते थे कि question number 17 उसका और वाला question number 17 दोनों मैंसे एक ही कर सकते हो अगर question number 18 के अंदर कोई option नहीं है तो फिर अगर आपको नहीं आ रहा है तो marks गए बाई लेकिन इस बार क्या किया हुआ है 9 questions 9 to the 18 marks का section है और question number 25 to 36 मतलब total 12 questions होंगे आपके पास total questions कितने होंगे 12 जिस में से सिर्फ 9 आपको करने है means total general options मिल गए आपको 9 questions out of 12 questions आपको करने है मतलब आपको suppose question number 26 नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं भी उसके बाद वाले 27 से लेके सारे कर लो जो भी है सो तीन options question मिल रहे है है यानि total 12 questions में कोई भी 9 करो तो यह आपके लिए 9 to the 18 marks की paper style होगी math science social तीनों के लिए same हो गया उसके बाद अगर हम लोग section C पे चलें section C में last time 8 question हुआ करते दे इस बार आपको कर दिया है 6 questions 6 threes are 18 बड़ी बात तो यही है कि 37 से लेके question number 37 से लेके 45 यानि total 9 questions होंगे आपके पास कितने questions होंगे total 9 questions और खास बात यह है 9 मैंसे सिर्फ आपको 6 करने any 6 यानि आपको general options दिये गए हैं आप कोई भी 6 कर सकते हो 9 के अंदर से आपको कोई compulsory options नहीं दिये हो है just you can do whichever questions you know आपको जो भी questions आ रहे हैं जाए sums आ रहे है questions आ रहे है 30 marks questions वह जो भी lengthy questions होते हैं जैसे भी marks बड़ आपको कोई भी 6 करने है out of 9 तो चलो math science social तीनों का अब तक तो same हो गया paper pattern अब social का बाद में हम लोग discuss करेंगे पहले math science के दिए section D जो है five question a plan करने five for the 20 marks और आपको questions मिलेंगे that is 46 to 53 मतलब total eight questions मिलेंगे 46 47 48 49 50 51 52 and 53 total eight questions मिलेंगे 8 में से आपको सिर्फ five questions करने ठीक है this is in maths and science maths और science में आपको total five questions करने है four marks each होंगे तो maths और science के लिए तो आपको यही same रहेगा वह फाइफ questions out of eight वो भी general कोई भी 5 कर सकते हो अब social के अंदर क्या किया गया है social के अंदर four questions out of eight करने है six sorry four questions out of six each four marks यानि यह रहेगा 16 marks प्लस आपका question number 52 जो रहेगा it would be compulsory map वो four marks का map compulsory होगा इसमें कोई options नहीं है तो वो compulsory question दिया हुआ इसलिए social के अंदर क्या कर दिया है four questions out of six any total sixteen marks हो गए तो आई हूप आपको paper style तो समझ में आ गई होगी मैच साइंस social की paper style किस सरसे हैं यह तुम मैंने बता दिया अब दिवो सारे के सारे PDF सारे के सारी चीज़े जो आपको description में चीज़े सारे के सारी details में मैंने डाली हुई है specially maths और science के English version में है पूरा अवेलेबल जो मैं आपको समझा रहा हूं math science का और social English Hindi गुजराती जो भी आपके दूसरे आइधर सब्जेक्स है वह सारे सब्जेक्स आपको मिल जाएंगे वह आपको गुजराती medium के अंदर है तो गुजराती गुजराती में होगा हिंदी हिंदी में संस्क्रिट संस्क्रिट में तो उनका तो कोई इश्यू नहीं है सिर्फ social में आप chapters देख लिजेगा आपको साइध chapter number से easily पता चल जाएगा और according to clearly it is mentioned दो star mark करके सब के नीचे mention किया हुआ है कि जो reduced portion है the reduced portion would be not asked reduced portion नहीं पूछा जाएगा तो जो भी 30 पर्षन आपका हर subject में reduce किया हुआ है जो भी है that would be not asked अब चलते मैच में बही chapter wise markings बही chapter wise marking जैसे कि first अभी मैं 8 chapters उसके बाद next slide में 8 chapters जो भी बाकी के chapters हम लोग करेंगे chapter 1, 4 marks, chapter 2, 6, chapter 3, 5, chapter 4, 6, chapter 5, 6, chapter 5, 6, 4, 4 यह just मैं general बता रहा हूँ क्योंकि यह सारा का सारा मैंने PDF बना के रखा हुआ है आप उसमें से download कर लीजेगा आपको मिल जाएगा just आपको खास क्या देखना है यह marking scheme मैंने अपनी तरफ से निकाला है जो sample paper board ने दिया है उसके base पे कि इस chapter में से इतने इतने marks का यह उच्छा जा सकता है तो यह तो just general आपके aspects के लिए भागी करना सब कुछ है खाली यह ध्यान देना है कि 3 marks और 4 marks का जो मैंने लिखे है chapters व कुछ chapters वह आपको ज्यान देना है chapter 9 that is 4 marks chapter 10 6 marks chapter 11 4 12 4 13 14 & 15 last time 15 4 marks 6 marks का कर दिया यह 6 marks 8 marks का कर दिया है so कहीं न कहीं papers easy भी हो सकते है बैस reduce syllabus है लेकिन लगता है कि easy होगा समझने आएगा लेकिन मेहनत पूरी करना question थोड़ा सा twist हुआ और आप गुम गए तो ध्यान रहें वैसे तो मैंने जो syllabus था reduce syllabus का भी पूरा बनाया हुआ है link वह मैं आपको दे दूंगा वापस इसी वीडियो के अंदर जो syllabus था उसका PDF भी आपको मिल जाए उसकी link भी मिल जाएगी उसको भी आप देख लें जरूर ठीक है फिर science के अंदर हम लोग देखें science में last time जैसा था वैसा का वैसा है कुछ changes नहीं किया हुआ है सारे marks वही है सो जस्ट गोइंग तुरू 4 6 5 6 4 6 5 6 वही मैं ज्यादा टाइम नहीं भी गरना चाहता है इसलिए quickly आपको जस्ट सारे के सारे दे दूंगा मैं आपको PDF format में टोटल एटी मार्क से देखो दोनों ही सब्जेक्ट में math science या social सब में टोटल पेपर जोगा 107 मार्क का होगा लेकिन आपको उसमें से सिफ एटी मार्क का अटेम करना है मतलब वह ओप्शनल 27 मार्क जो है optional निकल जाते हैं जो आप छोड़ोगे compulsory छोड़ना ही पड़ेगा बहुत बेस्ट वे में अटेम्ट करें तो इस वास अल अबॉट तो थैंक यू तैंक यू बेरी मच आपको सारे के सारी डीटील्स डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी तो एक बार चले जाएगा डिस्क्रिशन लिंक में गुजराती में जो है फॉर्मेट सारे प्लस रिडियू सिलिबस का लिंक भी मैं आपको वीडियो के अंदर डाल दूँगा आपको आपकी सक्सेस जो आपके 95 परसेंट मार्क्स लेना है उसके लिए हाड़ वर्क करते रहिए बस टो लॉफ तो यू बहुत मैनत कीजिए ताकि आपका हमारा सबका नाम रोशन हो ड और बाल वर्म बाल वर्म टके